नमस्कार किसान भाइयों, आज तारीख हो चुका है पाँच मार्च 2024। दिन की बात करें, आज हो चुका है मंगलवार। आज आज़ादपुर दिल्ली में लहसुन का भाव में कितनी तेज़ी आई है, कि क्या कुछ इसमें बदलाव आया है कल के भाव में और आज के भाव में कितनी तेज़ी आई है, चलो आज जान लेते हैं। Jitendra Khurana जी के फड़ से लहसुन का जो भाव क्या कुछ निकल के सामने आया है, कल के भाव में जितेंद्र जी और आज के भाव में कितनी तेज़ी लाए हैं। तो मेरे प्यारे प्यारे किसान भाइयों, वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। आज दिल्ली आज़ादपुर की मंडी में लहसुन में पाँच से दस रुपये का मुनाफा हुआ है। Jitendra Khurana जी का कहना है, जो कल के भाव में और आज के भाव में व्यापारी किसान भाइयों ने कहा कि दस रुपये कम से कम दस से पाँच रुपये किलो की आज तेज़ी आनी चाहिए, तो दस नहीं तो पाँच तो पक्का है। Jitendra Khurana जी कह रहे हैं कि कल के भाव में और आज के भाव में पाँच से दस रुपये किलो की तेज़ी आज बना हुआ है। आज़ादपुर मंडी में अलग अलग शहर से अलग अलग इलाके से लहसुन की गाड़ियाँ पहुँचती है और जो आज गाड़ियों की आवत है, पंद्रह गाड़ियाँ आज आज़ादपुर मंडी में Jitendra Khurana जी के फड़ पे पहुँच गई हैं और आज बिक्री चालू है और बिक्री आज बहुत बढ़िया है। माल धक्के से बिक रहा है, धड़ाधड़ बिक रहा है और ऐसे ही माल बिकता रहेगा तो हमारे किसान भाई और व्यापारी भी नाराज़ नहीं होंगे, क्योंकि उन्हें भी कुछ न कुछ मंदी की असर जो दिखी थी उसका लाभ मिलना चाहिए। और कई किसान भाई हैं और कई व्यापारी हैं जो कह रहे थे कि लहसुन में काफ़ी गिरावट आएगी, तो खुराना जी कहना है कि लहसुन का गिरावट काफ़ी नहीं आएगी, इसी तरह बाज़ार चलता रहेगा। अगर किसान भाइयों को डर है, व्यापारी भाइयों को डर है, तो समय समय से अपने जो माल पड़ा हुआ है खेतों में है या आप कटाई कर रखे हैं, तो समय समय पर उसको थोड़े थोड़े करके निकालते रहें, रोकने की कोशिश ना करें। माल पक गया है, कच्चा नहीं है, तो आप उसको कुछ दिन रोक सकते हो। अगर कच्चा माल है, अगर आप चाहते हो कि इसी भाव में, इसी रेट में हमारा भी फसल निकले, तो आप समय समय पे थोड़े थोड़े कम करके आप कटाई करें और समय समय पे इसका लाभ लेते रहें। और मंडी में जितनी कम गाड़ियाँ पहुँचेंगी, जितनी कम लहसुन की आवत होगी, तो तेज़ी बरकरार बनी रहेगी।
अगर इकट्ठे किसान भाई इकट्ठे एक ही दिन जाके मंडी में गाड़ियाँ लगा देंगे तो उससे क्या होगा, आपका तो माल घाटे में बिकेगा और जो किसान भाइयों का खेतों में पड़ा हुआ है, व्यापारी भाई उसका भी दाम घाटे में लगाना शुरू कर देंगे। तो कहीं ना कहीं किसानों को इसका असर पड़ता है। तो खुराना जी का कहना है कि आप लहसुन के व्यापारी हैं या किसान के व्यापारी हैं, किसान भाई हैं, आप किसानी करते हैं या किसान से माल खरीदते हैं या किसान आपको माल देता है, तो व्यापारी और किसान भाई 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 हैं और अगर माल नहीं खरीदेंगे तो आगे से आगे काम नहीं चलेगा। तो जो भी मंडी में माल लेके आता है, कम से कम माल लेके आए और अपने वैरायटी को, अपने माल को अच्छा बना के लाए। अगर हल्का लहसुन है, हल्का दाना है तो उसकी अलग बोरियाँ बनाए, बढ़िया दाना है तो अलग क्वालिटी बनाए। उसी हिसाब से आपका लहसुन के भाव में भाव बनेगा, रेट लगेगा, उसी हिसाब से ग्राहक जो है माल खरीदेगा। अगर हल्का और बढ़िया एक मिक्स कर देंगे तो आपका जो माल है हल्के भाव में बिक जाएगा, बढ़िया वाला माल नहीं बिक पाएगा। तो मेरे प्यारे प्यारे किसान भाइयों, लहसुन का जो बाज़ार है आज जो तारीख में, आज जो पाँच फरवरी है और आज के तारीख में दिल्ली आज़ादपुर की मंडी में जितेंद्र खुराना जी के फल से लहसुन साठ से लेकर 125, 130 के भाव में बिका है। उनका कहना है कि जिस हिसाब से क्वालिटी होगा उस हिसाब से रेट होगा। दाना आपका आपका बढ़िया है, दाने की मोटाई बढ़िया है, चमक है उसमें, जो हाईएस्ट सबसे बढ़िया लहसुन है, सबसे अच्छा लहसुन है, नंबर वन क्वालिटी का है, उसका भाव 125-30 के भाव में आज जितेंद्र खुराना जी के फल से आज़ादपुर मंडी में लहसुन बिका हुआ है। तो मेरे प्यारे प्यारे किसान भैया, जो बीज का लहसुन है, अगर मैं उसकी बात करूं तो 110, 105, 120 के भाव में जो मीडियम दाना है, मध्यम दाना है, उसका बाज़ार आज होलसेल भाव में 110, 105, 115, 20 तक बिका हुआ है। लेकिन जो नीचे का लहसुन है, जो नीचे का सबसे लो क्वालिटी का लहसुन है, वो 60 से लेकर 70, 80, 85, 90 तक उसका भाव आज के दिन आज़ादपुर मंडी दिल्ली में इसका होलसेल भाव रहा है। तो जितने भी मेरे किसान भाई वीडियो में बने हैं और वीडियो को लाइक कर दें, अगर अभी तक चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि जो वहाँ की आवाज़ आती है दिल्लीआजादपुर मंडी की जो आवाज़ है ये सही है। और आप के पास अगर लहसुन है, अगर आपके पास कैपेसिटी है इसको बेचने के लिए तो आप संपर्क करके उनसे, आप फ़ोन करके उनसे आप अपना माल ले जाकर दिल्ली में बेच सकते हैं। अगर आपके नज़दीक मंडियाँ हैं, जहाँ आप रहते हैं, अगर आपका माल वहाँ उसी भाव में बिक जाता है तो वहाँ जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आपका लहसुन आपके घर पे वहाँ से और यहाँ से दस रुपये कम में बिक जाता है तो आपको जाने की ज़रूरत नहीं है। आप समझ लो आपका लहसुन उसी भाव में बिक रहा है, क्योंकि आने जाने किराया भाड़ा भी लग जाता है। हो सकता है आप आज का भाव 110, 115, 120 में बिका है लहसुन होलसेल भाव में। कल आप लेके जाते हैं, कल अगर गाड़ियाँ वहाँ ज़्यादा पहुँच जाती हैं तो जिस हिसाब से आप ले गए हो कि मेरा लहसुन इस भाव में बिकेगा और वहाँ जाकर गाड़ियाँ काफ़ी पहुँच जाएँगी तो आपके लहसुन में उसी हिसाब से भाव लगेगा। हो सकता है दस रुपये महंगा बिक जाए या दस रुपये कम में बिक जाए। तो मेरे कहने का मतलब ये है, अगर आपका लहसुन घर में दस पाँच रुपये किलो के हिसाब से कम में बिकता है तो ये सोने पे सुहागा सौदा है। आप घर पे ही अपना माल बेच सकते हो। व्यापारी जाने, आड़ती जाने, उसका टेंशन उनको है। अगर दस पंद्रह बीस रुपये किलो के हिसाब से अगर मार्जिन आपको कम मिल जाता है तो मेरे प्यारे प्यारे किसान भाइयों, आप माल व्यापारी को दे दें। अगर ज़्यादा लगता है कि नहीं, ज़्यादा एक मार्जिन कमा रहे हैं तो किसी बढ़िया आड़ती से संपर्क करके आप अपने माल को वहाँ ले जाके अच्छे दामों में आप बेच सकते हो। तो मेरे प्यारे प्यारे किसान भाइयों, अभी लहसुन का बाज़ार ऐसे चलता रहेगा। Jitendra Khurana जी का कहना है कि आप अपने ज़रूरत के हिसाब से माल बेचें और समय समय पे माल निकालते रहें, रोके ना उसको।